अब एनसीबी की जांच के बीच क्रूज ड्रग्स केस में अब हिंदू मुसलमान वाली सियासत शुरू हो गई है और एनसीपी नेता नवाब मलिक ने एनसीबी पर साजिश करने का आरोप लगा दिया है। तो जवाब में बीजेपी नेता नितेश राणे ने नवाब मलिक पर हिंदू मुसलमान करने का आरोप लगाया और पूछा है कि सुशांत हिंदू था, इसलिए नवाब मलिक ने चुप्पी साध रखी थी।
एनसीबी वर्सेस एनसीपी की लड़ाई में अब हिंदू मुसलमान शब्द भी आ गया है। हमारे साथ में नितेश राणे हैं, बीजेपी विधायक। सर, आप आरोप लगा रहे हैं नवाब मलिक के ऊपर कि सुशांत सिंह मामले में नवाब मलिक ने कभी कोई बयान नहीं दिया, लेकिन जब आर्यन खान गिरफ्तार हुए तब नवाब मलिक रोज एनसीबी पर आरोप लगा रहे हैं। इसके पीछे क्या तर्क है और ये बात आप क्यों कह रहे हैं?
तो मैंने गलत क्या कहा है? हम लोगों ने सब लोगों ने खुद के नज़र से वो देखा है ना कि जब भी सुशांत सिंह का ये सब चीज़ हो रही थी, जब भी उसके मर्डर की सब कहानियां सब बाहर आ रही थी, तभी एनसीबी की कार्रवाई तभी भी चालू थी, तभी नवाब मलिक आपको बात करते हुए दिखे क्या? तभी नवाब मलिक आपको रोज बाहर आके पत्रकारों से पत्रकार प्रेस कॉन्फ्रेंस देते हुए दिखे क्या? और आज नवाब मलिक रोज आके पत्र प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस ले रहे, रोज आके कुछ ना कुछ तो आरोप कर रहे, क्यों कर रहे? क्या सुशांत सिंह राजपूत आ, हिंदू था इसलिए उसके बारे में बात नहीं की, और आज अभी खान सबसे आगे है उसके ऊपर कार्रवाई हो रही इसलिए नवाब मलिक बात कर रहे? ये हमारा उनको प्रश्न है। नवाब मलिक ने पूछ वो हमको बताना चाहिए कि ये इस तरीके का हिंदू मुस्लिम वो क्यों कर रहे हैं, वो हमेशा एक ही तरीके का भूमिका क्यों लेते? ये नवाब मलिक ने अगर तभी अगर सुशांत सिंह राजपूत के वक्त अगर बात की होती, अच्छी हमको उसी तरीके से अगर सामने चीजें रखी रहती तो हमको लगता कि नहीं ये बराबर दूसरे दोनों तरफ की सही बात कर रहे हैं। मगर आज वो जिस तरीके से हिंदू मुस्लिम की ये जो जो काम कर रहे वो नवाब मलिक ने रोकना चाहिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।